नमस्कार, मैं हूं अनिल लोढ़ा और A1TV पर सभी दर्शकों का स्वागत है इस खास कार्यक्रम में। आज हम खास बातचीत करने जा रहे हैं अखिल भारतीय congress कमेटी के महासचिव और Rajasthan के प्रभारी अविनाश पांडे जी से, जिन्होंने हाल ही में प्रभारी के रूप में अपने तीन साल पूरे किए हैं और जिनके कार्यकाल में Rajasthan में भाजपा से सत्ता छीनकर congress सरकार में काबिज हुई है। अविनाश पांडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है A1TV पर। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी।
अनिल जी नमस्कार, कैसे हैं?
आपसे बड़े लंबे समय बाद बात हो रही, चुनाव में बात हुई थी विधानसभा में, इसी स्टूडियो में, आज हम बात कर पा रहे हैं।
जी।
और संयोग की बात है कि आज वो दिन है जब देश के प्रधानमंत्री, उस वक्त के बहुत बड़े युवाओं के हृदय सम्राट राजीव गांधी जी का बलिदान हुआ था, उनकी पुण्यतिथि आज। सबसे पहले मैं उन्हें याद करना चाहता हूं आपसे बातचीत के मौके पर, क्योंकि रीजनल मीडिया में बहुत कम मौके होते हैं जब देश के प्रधानमंत्री से कोई पत्रकार की मुलाकात हो पाए। मुझसे दो बार उनकी ऐसे मुलाकात हुई और उनकी स्मृतियां अभी भी मेरे मानस पटल पर हैं।
सौभाग्यशाली हैं आप।
तो आप किस तरह आज उन्हें याद करना चाहेंगे राजीव गांधी जी को?
देखिए, रा, राजीव गांधी जी का राजनीति में उनका पदार्पण ही हम लोगों के लिए एक वरदान था और आज उस समय की युवा पीढ़ी में मुझ जैसे ऐसे हजारों और लाखों ऐसे युवा शक्ति से जुड़ने वाले जो साथी हैं, उनको उनने पूरे देश में कार्यकर्ता कार्य करने के लिए प्रेरित किया और एक ही बहुत ही दूरगामी और देश के सबसे नौजवान प्रधानमंत्री के रूप में देश ने उनको स्वीकार किया और उनने आने वाली बीसवीं सदी का जो सपना पूरे देश को बतलाया, युवा पीढ़ी को बतलाया, उसे साक्षात करने में उनने कोई कसर नहीं छोड़ी।
उनने कोई कसर नहीं छोड़ी। और आज के इस अवसर पर माननीय राजीव गांधी जी को हम अपनी श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं, उन्हें श्रद्धांजलि देते हैं।
लेकिन जो प्रेरणा उनने दी थी देश को इक्कीसवीं शताब्दी में एक युवा भारत को विश्व की एक शक्ति बनाने का जो सपना और जो राह उनने दिखाई।
उनने दिखाई थी, आज उसी सिद्धांतों को लेकर हम सब लोगों का छोटा मोटा प्रयत्न है कि राजनीति के माध्यम से, congress की इस विचारधारा के माध्यम से और congress के उन मूल्यों को लेकर हम देश को एक नई ऊंचाइयों पर ले जाएं।
क्या आपको लगता है कि राजीव गांधी जी के छोटे से कार्यकाल का भी जो राजनीतिक मूल्यांकन किया जाना चाहिए इतिहासकारों द्वारा और राजनीतिक विश्लेषकों द्वारा, क्या वह उनके साथ न्याय किया गया? उनका राजनीतिक विश्लेषण और उनके कार्यकाल का मूल्यांकन सही तरीके से किया गया है देश में?
देखिए, निश्चित रूप से देश में जो जिस प्रकार की दूरसंचार की क्रांति से लेकर और IT की क्रांति उन्होंने इस देश की जनता को और युवा पीढ़ी को जो दिया, मैं समझता हूँ कि इसके लिए कोई किसी के सर्टिफिकेट या किसी के सत्यापन की आवश्यकता नहीं है। आज विश्व में हिंदुस्तान के नौजवान साथी पूरे दुनिया में जाकर जिस प्रकार से IT sector में और दूरसंचार में क्रांति ला रहे हैं, ये उनकी देन है जो पूरा विश्व और विशेष रूप से हिंदुस्तान इसको कभी नहीं भुला सकता। तो मैं समझता हूँ कि इसी प्रकार के अनेक सपने एक स्वच्छ भारत के, एक अच्छी स्वच्छ राजनीति के और मानवता का चेहरा लेकर देश में एक अच्छी सरकार स्थापन करने का जी जो जो एक मिसाल उनने देश के सामने रखी और किसी भी दबाव में ना आते हुए सत्य के आधार पर आगे बढ़ने का जो उन्हें खामियाजा देना पड़ा, देशवासियों के लिए एक बहुत बड़ी कुर्बानी, अपने प्राणों की कुर्बानी देकर उन्हें देश की एकता, अखंडता और और राष्ट्रवाद को मजबूत किया है।
जी। जी।
और उसी मजबूती के आधार पर हमारा आज का लोकतंत्र, इसी प्रकार के जो नेता जिन्होंने देश की आज़ादी से लेकर आज तक अपने मूल्यों के लिए और देश के लिए अपनी, अपना आत्म बलिदान दिया है, ये हम सब लोगों को संस्मरण करते हुए और मजबूती से आगे बढ़ना है ताकि उनका ये बलिदान व्यर्थ ना जाए।
मैं समझता हूँ आज आपसे ये लाइव इंटरव्यू हो पा रहा है आज सैकड़ों मील दूर होते हुए भी, और हमारे दर्शक इसको लाइव देख पा रहे हैं।
जी।
ये सब उस ऑपरेशन सी डॉट और साइंटिफिक मिशन की देन है जो राजीव गांधी ने चलाया था।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से अनिल जी, ये आ, मैं बिल्कुल उनको सत शत प्रणाम करता हूँ कि आज के इस मौके पर और जो टेक्नोलॉजी को उनने हिंदुस्तान में उस समय भी लोग इसके विरोध में और उनके इस कार्य इस योजना के विरोध में हमारे विपक्षी जो उस समय छीटाकशी किया करते थे, आज उनको भी मानना होगा कि ये उनकी दूरदृष्टि थी जिसके चलते हुए आज हम इतने हजारों मील दूर बैठकर भी और लोगों के संपर्क में हैं, लोगों से बात कर पा रहे हैं।
जी, लेकिन ये जो पार्टी आपके प्रतिपक्ष में है और इस वक्त केंद्र में सत्ता में है, वो चुनाव लड़ते समय भी बार बार ये बुलंदी के साथ कहती है कि सत्तर साल में कुछ नहीं हुआ, सत्तर साल में देश का कोई विकास नहीं हुआ। आपकी पार्टी जवाब में उन सब बातों को क्या गिना पाती है उस तरह जिस तरह की इंदिरा गांधी के ज़माने की या राजीव गांधी के ज़माने की उपलब्धियों की बात हम कहें, तो जवाब में आप लोग उनको दे पाते हो, ये बातें गिना पाते हो?
अनिल जी, मैं इस चीज को दूसरे तरीके से रखना चाहूंगा और मैं उसका संस्मरण रखते हुए एक चीज निश्चित रूप से कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से आज आप देख रहे हैं कि जिस प्रकार से आज माननीय प्रधानमंत्री जी देश को स्वावलंबी और आत्मनिर्भर बनाने की जो बात कर रहे हैं, मैं प्रश्न करना चाहता हूँ हमारे उन सभी बुद्धिजीवियों से जो ये <clears throat> सत्तर साल में congress ने क्या किया उस प्रश्न का उत्तर कि मैं पूछना चाहता हूँ कि देश में सबसे पहली जब हमने राहुल राजीव गांधी जी के दूरसंचार क्रांति की बात हमने की, लेकिन देश की संवैधानिक संस्थाओं के स्थापन से लेकर उनको सही मायने में लोक तक लोकार्पण करने तक लेकर से लेकर आज तक संविधान की रक्षा करते हुए और हमारे बड़े-बड़े जितने भी आईआईटी इंस्टीट्यूट्स हैं, हमारे मेडिकल साइंस है, हमारे रिसर्च सेंटर्स हैं, हमारे इतने आ, आ, हर क्षेत्र में आ, हमने आ, जो जो उस समय का नारा माननीय हमारे स्वर्गीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था पंचवर्षीय योजना के माध्यम से, और जो उपलब्धियाँ हुई हैं जहाँ पर कि विश्व में हिंदुस्तान एक सबसे एक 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 शक्तिशाली देश के रूप में उभरा है, तो इसके लिए हाथ कंगन को आरसी की आवश्यकता नहीं है।
जी,
और congress की उपलब्धियाँ अगर मैं गिनाने जाऊँ तो पिछले अगर देखें तो हम जो इतिहास congress का रहा है और उस इतिहास को अगर हम बीच में रखें और उसके चलते हुए देखें तो इन 133 साल के 134 साल के इस देश की आज़ादी के इस देश में congress की स्थापना के बाद में congress की उपलब्धियाँ जो हैं लोगों को उसका अध्ययन करने की आवश्यकता है, उसे फिर से स्मरण करने की आवश्यकता है और लोग उसका फल हमारे उन दूर दूर दूरदृष्टि दूरगामी जो हमारे विजनरी नेता थे जिन्होंने इस देश का नेतृत्व किया अलग अलग क्षेत्र में, हमारे साइंटिस्ट, हमारे डॉक्टर्स, हमारे इंजीनियर्स, हमारे राजनेता और congress के मार्गदर्शन में जो देश ने अपनी ख्याति और अपना स्थान प्राप्त किया है, ये हम सब लोगों के लिए स्वाभिमान की बात है। और राजनीतिक रूप से इस प्रकार का कटाक्ष करना या इस प्रकार के लोगों को बहकाना और लोगों को गलत भ्रांतियाँ उत्पन्न करना, ये उनका एक राजनीतिक मूव है जिसको जिसका हम निषेध करते हैं।
इस वक्त congress का नेतृत्व वैसे सोनिया गांधी जी के हाथ में, लेकिन जो नई पीढ़ी है, राहुल जी और प्रियंका जी, दोनों ही राजीव गांधी जी के पुत्र और पुत्री हैं। क्या आपको लगता है कि जैसा नेतृत्व इंदिरा गांधी जी ने, राहुल गांधी जी ने दिया था, राजीव गांधी जी क्षमा करें, ये दोनों देश को वैसा नेतृत्व दे पाएँगे और congress देशवासियों को ये भरोसा दे पाएगी कि वैसा ही नेता देश को मिलेगा जैसे वो दोनों बड़े नेता थे?
अनिल जी, मैं इसको आपने जो प्रश्न किया ये इस पे इस, इस प्रकार की कोई भ्रांति या किसी प्रकार का निसंकोच मैं कह सकता हूँ कि वर्तमान में माननीय सोनिया गांधी जी और आदरणीय राहुल गांधी जी के नेतृत्व में congress सुदृढ़ है और जो मूल्य, जो मार्गदर्शन, जो दिशा हमारे पूर्वजों ने हमें बतलाई है देश सेवा के लिए, देश प्रेम के लिए, आज भी आप देखेंगे कि congress और congress के कार्यकर्ता अभी भी पूरे विश्वास के साथ में, आत्मविश्वास के साथ में उसी कार्य में लगे हुए हैं। सत्ता का आना और जाना ये लगा रहता है और ये congress ने इससे पहले भी काफी ऊंचाइयाँ और हमने अपनी नीचाइयाँ भी देखी है, लेकिन congress की यही तारीफ है क्योंकि क्योंकि हम कभी अपने मूल्यों से, अपने आदर्शों से कभी हटे नहीं और यही वो कारण है कि congress के आज का नेतृत्व पूरे सुदृढ़ता के साथ में, पूरे आत्मविश्वास के साथ में नेतृत्व कर रहा है और हमको उसका गर्व है।
ये जो मजदूर सड़क पर घूम रहे हैं अपने गांव जाने के लिए, इनके लिए जो प्रियंका जी ने आह्वान किया, बसों का इंतजाम किया, यूपी सरकार को कहा और बसें काम में नहीं ली गई, लौटा दी गई। Rajasthan के बॉर्डर पर खड़ी रही बसें। Rajasthan जिस सरकार के, आपकी पार्टी की सरकार है, उसने भी इंतजाम करने में पूरी मदद की। उसके बावजूद इस एपिसोड को आप किस तरह देखते हैं?
अनिल, ये बहुत दुर्भाग्य की बात है। आज पूरे देश में जिस प्रकार से इस कोविड नाइन्टीन जिसे हम कोरोना कह रहे हैं, पूरे विश्व में जो महामारी जिस प्रकार से पूरे मनुष्य जाति के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बनकर आई हुई है और ऐसे वक्त पर जब इस देश का निर्माता जो मजदूर है, किसान है, हमारा दिहाड़ी मजदूर है, हमारे छोटे-छोटे व्यापारी हैं, जब आज अपने आप को बेसहारा और इस समय में अपने आप रसों पर आप अगर देखा होगा कि हजारों की संख्या में पूरे देश में लाखों मजदूर कार्यकर्ता सड़कों पर नंगे पांव बिना खाए पिए आज चल रहे हैं। ये अगर वास्तविकता में देखें तो इसकी जिम्मेदारी, बहुत बड़ी जिम्मेदारी केंद्र सरकार के उस बिना किसी सोच समझ के किया गया जो घोषणा है, जो लॉकडाउन है, जिसके पीछे उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि इस लॉकडाउन से क्या असर पड़ेगा और इसके लिए कम से कम सिर्फ चार घंटे की नोटिस में लॉकडाउन अमल किया गया। आप भी समझते हैं कि क्या हमारे देश के उन शासनकर्ताओं को, उन देश के नेतृत्व को, आदरणीय प्रधानमंत्री जी को क्या इस चीज का वाकई में भास नहीं था कि ये बीमारी के चलते हुए अगर हम लॉकडाउन करते हैं और अगर सभी पूरी देश की जनता को क्वारंटाइन में जाने बोलते हैं तो इससे देश की आम जनता पे, आम आबादी पर इसका क्या असर पड़ेगा। और इसके लिए आवश्यक जो कदम पहले से लेना चाहिए थे उनका पूर्ण रूप से अभाव है। हालाँकि चौथा लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है, लेकिन इस चौथे लॉकडाउन के बाद भी आज भी हमारे सामने आगे का रोड मैप क्लियर नहीं है, ना ही हमारे आदरणीय नेतृत्व, देश का जो नेतृत्व करने वाले आदरणीय प्रधानमंत्री जी, जिन्होंने देश को अपने शब्द जाल से एक बहुत बड़ी उम्मीद देने की कोशिश की, लेकिन दुर्भाग्य है कि जहाँ पर सैकड़ों, हजारों, लाखों मजदूर आज भी भूखे प्यासे नंगे पैर चल रहे हैं, एक मानवता के नाते जो मदद हर एक से लेकर हम करने की कोशिश कर रहे हैं। congress का कार्यकर्ता आज सड़कों पर है, congress का नेतृत्व चाहे राहुल गांधी जी हों चाहे प्रियंका जी हों, वह सड़कों पर उतरकर इन मजदूरों के साथ में उनके दुख में सहभागी होना चाहते हैं। और ऐसे वक्त में भी अगर राजनीति की जाए और इसमें भी जो हम नहीं कर रहे हैं अगर कोई दूसरा कर रहा है तो उसको करने देना चाहिए। लेकिन ये तो वही बात हो गई कि ना ही मैं करूँगा और ना ही आपको करना है। और ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत निचले स्तर की राजनीति है जिसका पूरा देश गवाह है कि किस प्रकार से एक इस छोटे सी बात को कि जहाँ पर हजार बसों को लेकर और congress के माननीय नेता प्रियंका जी ने अपनी इच्छा दर्शाई कि इन बसों के माध्यम से हम लोगों को उनके घर तक पहुंचाने देना चाहते हैं, आपको इसके लिए सिर्फ अपनी अपनी मंजूरी देना है। और उस पर जिस प्रकार का एक पूरा एक पूरा नाटक रचा गया और राजनीतिकरण उसका जो करने की कोशिश की गई, पूरे देश ने देखा है। और ये बहुत ही दुख की बात है। राजनीति तो छोड़ दीजिए, लेकिन मानवता के ऊपर में एक बहुत बड़ा आघात है। और जहाँ पर हम बड़ी-बड़ी बातें हम करते हैं, बड़े-बड़े पैकेजों की बात करते हैं, जो कि फिर से एक शब्द जाल का एक कोश है, एक, एक, एक बहुत बड़ा दिखावा है, एक बजट हम एक करके कि ये कह के कि भी स्टिमुलेटस स्टिमुलेट करने वाला हम एक पैकेज दे रहे हैं, जो कि मात्र एक Jhunjhunu के रूप में फिर से देश के सामने की जनता के सामने में बजाया जा रहा है, जिसका जमीनी स्तर पर ना ही कोई उपयोग है और ना ही उसका कोई फायदा लोगों को अभी तक मिला है।
जी, ये आपकी पार्टी की एक विधायक भी कह रही हैं अदिति सिंह कि congress politics कर रही है, भाजपा भी कह रही है कि congress बसों की politics कर रही है। ये राजनीति कर कौन रहा है, समझ में ये नहीं आ रहा देश की जनता के। आप बसें लगा रहे हैं, वो बसें काम में नहीं ले रहे।
विधायिका महोदय और व्यक्तिगत उनके उनके किसी भी कमेंट पे तो मैं कोई अपना अपनी प्रतिक्रिया देना नहीं चाहूँगा। पार्टी के जो हमारे वहाँ के प्रभारी और हमारे वहाँ के इंचार्ज हैं, वो उसके ऊपर मैं निश्चित रूप से गौर कर कर उचित कार्रवाई करेंगे। लेकिन एक या दो लोगों के बारे में आप आप एक विधायक एक विधायक या विधायिका के बारे में आप पूछ रहे हैं, लेकिन पूरा देश क्या पूछ रहा है, उसका जवाब क्यों नहीं है सरकार देती?
जी, अभी आपने पैकेज का जिक्र किया, जो 20 लाख करोड़ का पैकेज मैं फिर दोहरा रहा हूँ, जैसे प्रधानमंत्री दोहराते हैं 20 लाख करोड़, तो उस पैकेज से क्या मिल रहा है देश को वास्तविकता में धरातल पर, आपका क्या मूल्यांकन है?
ये एक बहुत ही निराशाजनक, और मैं मैं तो ये कहूँगा कि फिर से अगर ये 20 करोड़ का, जैसे मैंने कहा कि ये 20 करोड़ का पैकेज एक Jhunjhunu ही साबित हुआ है।
20 लाख करोड़
वास्तविकता में अगर देखें तो इस 20 करोड़ के की अगर राशि आप देखें तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बाकी अन्य देशों का अनुकरण करते हुए इस चीज की घोषणा की कि हम अपने जीडीपी का 10% इस पैकेज के माध्यम से अतिरिक्त लोगों को इसका प्रावधान हम करेंगे। आज देश के जितने भी अर्थशास्त्री हैं, जितनी भी अलग-अलग एजेंसियां हैं, जितनी भी अलग-अलग संस्थाएं हैं जिन्होंने इस बजट का अध्ययन किया और इस चीज को जब आज आवश्यकता है लोगों के जेब में क्रय शक्ति देने की, उनके जेब में कैश देने की, पैसा देने की, नगद देने की, उनको राहत देने की, उनको आगे नौकरी कैसे मिल सकती है उसके लिए सोचने की, हमारे किसान भाइयों को किस प्रकार से बीज मिलेगा, किस प्रकार से वो आज अपनी फसल आगे उगा पाएंगे उसकी, इन सब चीजों को अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि पूरे अपने आधे घंटे के जितना भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपनी उस दिन घोषणा की और देश को संबोधित किया, सबसे दुर्भाग्य की बात यह है अनिल जी कि पूरे भाषण में एक शब्द से ना ही इस देश के उन प्रवासी मजदूरों के लिए, उन किसान भाइयों के लिए, उन बेरोजगारों के लिए और आगे जिनको ना ही 20 मार्च के बाद से जिनको ना वेतन मिला है, जिनको नौकरी से निकाल दिया गया है, जो छोटे व्यापारी हैं, जो घर में आज जो दूसरों को, कुछ लोगों को खुद स्वयं रोजगार दिया करते थे, आज खुद बेरोजगार होकर घर में भूखे बैठे हैं। हमारे एमएसएमई को, जिस जो कि आज देश का सबसे बड़ा रोजगार देने का सबसे बड़ा हमारा समूह है, इन सभी चीजों को नजरअंदाज करते हुए और उनके विषय में, उनके संबंध में एक भी शब्द का उल्लेख ना करते हुए अपने आप में इस चीज को दर्शाता है कि हमारे प्रधानमंत्री इन सभी वर्ग के, जो कि मैं समझता हूं कि अगर हमारी 130 करोड़ की आबादी है तो आधे से ज्यादा आबादी इन लोगों की है जो इस देश को चलाते हैं, जो इस देश को बनाते हैं, जिनके खून पसीने से हाथों से यह देश चलता है, उनके संबंध में उनके उनको संवेदना व्यक्त करते हुए या उनको किसी प्रकार की आशा और उम्मीद दिए बिना हमने 20 लाख करोड़ का पैसे पैकेज की घोषणा तो कर दी, लेकिन वास्तविकता में अगर देखें तो जमीनी स्तर पर शून्य दशमलव नौ या मैं अगर उसको एक प्रतिशत भी अगर कहूं तो एक प्रतिशत से ज्यादा वो राशि नहीं है जो कि वास्तविकता में हमारे दिए गए जो वार्षिक बजट में, जिसका ऑलरेडी हमने ऐलान किया हुआ था, जिसमें ऑलरेडी प्रोविजन किया हुआ था, उसके अलावा अगर आप देखें तो ये एक प्रतिशत भी राशि नहीं बनती है हमारे पूरे साल की अर्थ, हमारी जो बजट की घोषणा की गई थी।
जी, जी जी,
ये वही बजट के जो फिगर्स हैं, ये वही बजट के जो जो संख्या है, वही रुपयों को वो गिनाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि जैसे हमने कोई विशेष पैकेज इस देश की जनता को इस कोविड 19 कोरोना से लड़ने के लिए और उससे त्रस्त, उससे जितनी त्रस्त ये जनता है, जिस प्रकार से इस रोग के महामारी के चलते हुए आज देश में सिर्फ बेरोजगारी और देश में भुखमरी और देश में सिर्फ मौतें ही नहीं मिली हैं, लेकिन इस महामारी से देश की अर्थव्यवस्था भी उसी तरह से चरमरा गई है।
आंकड़े जी।
कुल मिलाकर अगर आप देखें तो केंद्र सरकार की एक बहुत बड़ी नाकामी है, जहां पर ना ही हम लोगों की जान बचा पाए और ना ही इस देश की अर्थव्यवस्था को बचा पाए। लेकिन आज भी congress की
लेकिन भारत में भारत में संक्रमण की दर काफ़ी कम बता रहे हैं और अमेरिका के मुकाबले इतना बड़ा समृद्ध देश है, उसके मुकाबले हमने बहुत बचा लिया, जानें भी बहुत बचा ली, रिकवरी भी काफ़ी अच्छी हो रही है।
इस चीज के लिए आह्वान किया है कि वे फिर से इस पर पुनर्विचार करें और आने वाले समय में इससे बढ़कर जो मुसीबत इस देश के ऊपर आने वाली है, चाहे कोरोना का ये दूसरा प्रभाव जो अब अब जो हमने लॉकडाउन खोला है उसके चलते हुए जो उसमें महामारी और बढ़ेगी और अर्थव्यवस्था में जो कमियां आएंगी, उसको नजर में रखते हुए बहुत गंभीरता के साथ में आवश्यकता है कि केंद्र सरकार, माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय वित्त मंत्री जी पुनः इसका विचार करें और कम से कम अगर जो 20 लाख करोड़ का वो किया हुआ है, वास्तविकता में एडिशनल 10 करोड़ रुपए, 10 लाख करोड़ की अगर वास्तविकता में पैकेज घोषित करते हैं, तब जाके हम इस महामारी की जो मार है हमारी अर्थव्यवस्था पे और हमारी आज भूखी और बेरोजगार जो जनता है, उनको इससे कुछ राहत हम दिला पाएंगे।
Rajasthan की सरकार जो कि आपकी पार्टी की है और आप उस सरकार के जो एक तरह से निर्माण करने वाले लोगों में से एक हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं, ये एक औपचारिक सवाल होगा कि क्या आप अपनी पार्टी की सरकार के किए गए प्रयासों से संतुष्ट हैं और Bhilwara मॉडल और Rajasthan में जिस तरह बचाव किया गया, उपाय किए, सब जगह तारीफ हो रही है, मैं उसको दोहराऊंगा तो भी आ, कोई बात वही होगी जो कि सब जगह चल रही है। लेकिन मैं ये पूछना चाह रहा हूं इस वक्त की अब तक की जो भी Rajasthan की सरकार की उपलब्धि है, जितनी मेहनत की गई Rajasthan में, मुख्यमंत्री ने 12-12 घंटे 15-15 घंटे खुद बैठकर सांसदों विधायकों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके करके सवाल पूछे, जवाब मांगे, परेशानियां पूछी और उसको रेक्टिफिकेशन किया अगले दिन, दूसरे तीसरे दिन, और सब वर्गों से राय ली, पुजारियों से राय ली, मठों से राय ली, सब काम हुए। और उसके लिए मैं मैं भी तारीफ करूं, आप भी तारीफ करें। इसके आगे क्या, क्योंकि जो कठिन समय है वो अब आने वाला है, नौकरियों से निकाले जाएंगे लोग, तनख्वाह नहीं मिली बहुत सी जगह प्राइवेट संस्थानों में, और कोरोना का भी एक विस्फोट लोग उम्मीद कर रहे हैं कि लॉकडाउन खोलने के बाद हो सकता है। तो अब आगे क्या Rajasthan सरकार करेगी, एक सवाल। दूसरा ये कि क्या केंद्र से जो मदद चाहती थी Rajasthan सरकार, आपकी जानकारी में क्या वो मदद मिल पाई या नहीं मिल पाई?
अनिल जी, मैं इसको इस प्रकार से आपसे, आपके इस जहाँ पर आपने Rajasthan की उपलब्धि या Rajasthan के नेतृत्व और Rajasthan के प्रशासन ने किए गए सफलतम प्रयास और उसके चलते हुए प्रदेश की जनता को, हर वर्ग को मिली हुई राहत और उसके चलते जो जो हमारे वहाँ के ना ही सिर्फ माननीय मुख्यमंत्री Ashok Gaholt जी और उनका सम्माननीय मंत्रिमंडल ने राहत नहीं किया, लेकिन प्रशासन के हर अधिकारी, हर वर्ग, हमारे जो हमारे जो भी सुरक्षा कर्मी हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हों, हमारे पुलिसकर्मी हों, चाहे हमारे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन से सिस्टम से संबंधित हमारे अधिकारी हों, या हमारे वहाँ के जो दानदाता जो जो कि Rajasthan ने एक मिसाल के रूप में हमारे जो दानदाताओं ने आगे आकर और लोगों की जो सेवा की है, वह निश्चित रूप से इतिहास में और पूरे देश के सामने एक मिसाल के रूप में कायम की है। उसकी मैं निश्चित रूप से, लेकिन हर वो जो मानवता के प्रति अपनी आस्था रखता है और जिस मानवता का प्रदर्शन Rajasthan की जनता ने और Rajasthan के नेतृत्व ने किया है, उसको निश्चित रूप से हम सबको उसकी प्रशंसा करनी चाहिए और उसका अनुकरण अन्य राज्यों ने और अन्य लोगों ने भी करना चाहिए। लेकिन जैसा आपने कहा कि अगर जो प्रश्न आपने कहा कि क्या केंद्र सरकार की सहायता पर्याप्त थी या केंद्र सरकार ने इसमें पूरे, तो ना ही सिर्फ Rajasthan में, लेकिन आप उदाहरण के तौर पे किसी भी राज्य को देख लीजिए, Rajasthan में ये क्यों कर पाए? क्योंकि Rajasthan का नेतृत्व Rajasthan के सम्माननीय मुख्यमंत्री, Rajasthan में कर रहे प्रशासनीय हमारे अधिकारी, उन्होंने इस चुनौती को, इस आने वाली मुसीबत को पहले से आंक लिया और हिंदुस्तान में सबसे पहले अगर लॉकडाउन की घोषणा कहीं की गई तो Rajasthan राज्य में की गई। इस पे से आप अंदाज लगा सकते हैं कि सिर्फ घोषणा ही नहीं की, लेकिन घोषणाओं के साथ-साथ आपने अभी खुद अपने वक्तव्य में आपने जिक्र किया कि 12 से 18 घंटे तक माननीय मुख्यमंत्री जी और उनके सभी साथीगण रात दिन एक कर कर उन्होंने ये किसी की तारीफ या किसी के सर्टिफिकेट के लिए कार्य नहीं किया है। अनिल जी, मैं आपसे स्पष्ट कहना चाहूंगा कि ये congress की जो जो congress की जो विचारधारा है, जो congress का जो जो आ, हम सबसे ये कह सकते हैं कि जो आ, चाहे देश के ऊपर में जब कभी भी या मानवता के ऊपर में जब कभी भी कोई कुठाराघात या कभी आफत आई है, तो ये congress और congress की विचारधारा है जिसने अपना सब कुछ त्याग, बलिदान, मेहनत और कड़े परिश्रम से इससे उभरने के लिए लोगों के साथ खड़े होना। क्योंकि आप भी जानते हैं कि जो शांत समुद्र में जो आज जहाज का कैप्टन होता है तो हर कैप्टन को एक बहुत अच्छा कैप्टन माना जाता है जब समुद्र शांत होता है। लेकिन जब समुद्र में उफान आता है, जब समुद्र में मौसम बिगड़ता है और समुद्र उफान पर होता है, और उस समय जो कैप्टन अपनी नाव को और अपने नाव में बैठे हुए अपने साथियों की जान जान की रक्षा करते हुए, ना अपने प्राणों की चिंता किए हुए जो उस समुद्र से किश्ती को बाहर लाता है, वो असली कैप्टन कहलाता है। और मैं कहूँगा कि आज के <clears throat> इस कोरोना महामारी में जो जिस प्रकार का तूफान पूरे Rajasthan में आया था और उससे जो लोगों का बचाव करने में एज कैप्टन के रूप में माननीय मुख्यमंत्री जी और उनके सभी टीम के सभी लोगों ने अपनी अपनी भूमिका का वहन जिस प्रकार से किया है वो प्रशंसनीय है। और निश्चित रूप से केंद्र सरकार को Rajasthan से कुछ सबक लेते हुए और Rajasthan और congress अध्यक्षा सोनिया गांधी जी के सुझाव, माननीय Ashok Gaholt जी के सुझाव के आधार पर, जहां पर उनने बिल्कुल निष्पक्षता के साथ में मानवता को सामने रखते हुए और आने वाली इस चुनौती को सामने रखते हुए ये सुझाव दिए हुए हैं Rajasthan के हित में, Rajasthan की जरूरतों को लेकर और साथ ही साथ देश को आगे आने वाली इस परिस्थिति से, इस विकट परिस्थिति से हम और कैसे निकाल सकते हैं, उसको बहुत ही ईमानदारी के साथ रखे हुए हैं, बिना किसी भेदभाव के। माननीय प्रधानमंत्री जी और हमारा जो केंद्र सरकार है, अगर वो इन सुझावों को और पहले मानती और इस पर शुरू से जो माननीय राहुल गांधी जी ने एक चेतावनी पूरे देश को दिया था, अगर आपको याद होगा तो 14 फरवरी को उन्होंने इसके बारे में एक विस्तार में अपना स्टेटमेंट जाहिर किया था और उसमें इस आने वाली मुसीबत को भी आगाह किया।
जी जी बिल्कुल आगाह किया था।
लेकिन
और देखिए, ये Rajasthan के मुख्यमंत्री Ashok Gaholt जी का ह्यूमन फेस था।
के अलावा वाकई में कुछ राहत देना चाहते हैं, अगर हम देना चाहते हैं तो congress पार्टी की ओर से, हमारे सम्माननीय भूतपूर्व वित्त मंत्री चिदम्बरम जी की ओर से, माननीय मनु सिंघवी जी की ओर से, माननीय सुरजेवाला जी की ओर से, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी की ओर से, राहुल गांधी जी की ओर से और देश के और विदेश में बैठे हुए अर्थशास्त्रियों ने अनेक जो सुझाव दिए हैं, जहां पर आज ईमानदारी के साथ में केंद्र सरकार को अपने आगे की रणनीति, आगे के हमारा गाइडलाइन, आगे का हमारा ब्लूप्रिंट, रोड मैप क्या होगा, उस पर लोगों को आश्वस्त करने की आवश्यकता है कि इन मुसीबतों से लड़ने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकार से समन्वय कर, उनसे चर्चा कर और इस प्रकार की योजनाएं अमल करने जा रही है। जब तक हम ये मिलकर एक फेडरल सिस्टम को बिना चैलेंज किए और उसको उसके हमारा जो एक हमारा जो ढांचा है, संघीय ढांचा है, उसका पूर्ण रूप से सम्मान करते हुए अगर हम कोई योजना नहीं बनाएँगे तो पूरे देश में एक प्रकार का डंडा नहीं चल सकता। हर राज्य की अलग-अलग परिस्थितियाँ हैं, हर राज्य की अलग-अलग जरूरतें हैं, हर राज्य में अलग-अलग वहाँ के लोगों का आचार विचार है और हर राज्य के चलते हुए जब तक हम उनको विश्वास नहीं लेंगे, आने वाली हमारी योजना जितना हम अपेक्षा करते हैं सफल नहीं हो पाएगी।
जी अविनाश जी, मैं एक बात ये भी कहना चाहता हूँ कि Rajasthan में जो मुख्यमंत्री जी का ह्यूमन फेस सामने आया Ashok Gaholt जी का, उसकी वजह से उनकी आठ घंटे दस घंटे की कॉन्फ्रेंस में vasundhara राजे भी शामिल हुई, गुलाबचंद कटारिया जो अपोजिशन के लीडर हैं वो भी शामिल हुए और प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष भी शामिल हुए। वो पूरे समय बैठे, समस्याएँ सुनी, बताई भी उन्होंने। तो Rajasthan में कम से कम मुख्यमंत्री जी के इस ह्यूमन फेस के साथ में विपक्ष ने भी कॉप अप किया, कोशिश की कि Rajasthan की जनता के हितों के लिए एकजुट होकर काम किया जाए। ये तो आप मानेंगे कि Rajasthan में पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara राजे, गुलाबचंद कटारिया, प्रतिपक्ष के नेता, bjp के प्रदेश अध्यक्ष, ये सब भी मुख्यमंत्री जी का साथ देते नजर आए हैं। जी
निश्चित रूप से, और इस चीज का मैं सम्मान करता हूँ क्योंकि जितने नाम आपने लिए, आदरणीय vasundhara जी से लेकर वहां के हमारे प्रदेश अध्यक्ष सभी व्यक्तिगत रूप से ये सब अच्छे इंसान हैं और वे समझ सकते हैं कि आज की इस मुसीबत में सबको साथ में लेकर चलना है और उनका सहयोग भी आज बहुत आवश्यकता है। और मैं कहना चाहूंगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जहां पर आगे में इनिशिएटिव लेते हुए अगर सबको आमंत्रित किया और सब लोगों ने बिना किसी भेदभाव के अगर अपने अच्छे सुझाव दिए हैं तो ये उनका बड़कपन है और उसका हम सम्मान करते हैं।
जी, मैं ये भी आपको बताना चाहता हूं, शायद आपको तो सब जानकारी होगी कि एक बड़ा भारी टिड्डी दल Rajasthan में आया हुआ है पाकिस्तान से। मुख्यमंत्री जी ने प्रधानमंत्री को जी
अनिल जी, ये देखिए, ये वाकई में परीक्षा की घड़ी है, पूरे देश के सामने एक परीक्षा की घड़ी है।
जी। जी।
एक तरफ जब हमने नोटबंदी की तब भी हमने लोगों से त्याग और बलिदान की भाषा में हमने बात किया, हम कहाँ पहुंचे, उससे क्या हासिल हुआ, आज तक ये निर्णयकर्ताओं ने आज तक उसके बारे में हिसाब नहीं दिया कि उससे हमको क्या फायदा हुआ। नुकसान जो है देश की जनता के सामने है, मजदूरों के सामने, छोटे व्यापारियों के सामने, उनके सामने है, वो खुद अपने आप में इस चीज को बयान करते हैं। चाहे इस देश में जीएसटी के अमल करने की बात हुई, जिसको जिसकी संरचना congress के बुद्धिमान हमारे अर्थमंत्री और उस समय के हमारे अर्थशास्त्रियों ने किया था, उसको जिस प्रकार से इस देश में अमल किया गया, आप स्वयं जानते हैं कि आज क्या उसके कारण हमारे व्यापारीगण और देश की अर्थव्यवस्था में उसका क्या योगदान हुआ है।
तीसरा, निश्चित रूप से कोरोना, आज जिस प्रकार से कोरोना का प्रभाव है, ना ही सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि पूरे विश्व में इसका दुष्प्रभाव है। और लेकिन आवश्यकता यह है कि ऐसे अवसर पर, और जैसा अभी आपने कहा कि आ, हमारे Rajasthan के क्षेत्रों में जिस प्रकार से टिड्डी का, टिड्डी इस जीव का हमला हुआ है, तो ये सचमुच में बहुत ही चिंता का विषय है। और आ, हमारी सरकार, माननीय मुख्यमंत्री जी और हमारे अधिकारीगण रात दिन उसके लिए भी, उसका भी मुकाबला कैसे किया जा सकता है और उससे लोगों को कैसे निजात दिलाई जा सकती है, उसके लिए कार्य कर रहे हैं। और मुझे विश्वास है कि ये जो प्राकृतिक आपदाएं आ रही हैं, उन प्राकृतिक आपदाओं का हम मुकाबला तभी कर पाएंगे जबकि एक पॉजिटिव सोच के साथ, एक सकारात्मक सोच के साथ प्रशासन और वहां की जनता जब इस चीज के लिए तैयार होकर उसका मुकाबला करने के तैयार हो जाती है, तो ऐसी आपदाओं को हम इससे पहले भी हमने निपटा है और Rajasthan में भी हम इन आपदाओं को निपटेंगे। जो नुकसान हुआ है उसके लिए निश्चित रूप से बहुत दुख होता है, लेकिन उसको, उसकी पूर्ति और उसके लिए किस प्रकार से हम उन लोगों के साथ खड़े होकर आगे किस प्रकार से बढ़ सकते हैं, ये कोशिश माननीय मुख्यमंत्री जी की और हमारी राज्य सरकार की है, इतना मैं आश्वस्त कर सकता हूं।
अविनाश पांडे जी, आपकी छवि सिर्फ राजनेता की नहीं है, आप साहित्यिक माहौल में पले बड़े, कवि प्रदीप जी के साथ भी रहे और आपकी सोच भी सिर्फ राजनीति की सोच नहीं है, समाज के प्रति, जीवन के प्रति, मानव सभ्यता के प्रति आपकी एक अलग समझ है, ऐसा मुझे अंदाज है। मैं सिर्फ एक, एक ऐसा प्रश्न पूछना चाहता हूं, सामान्यतः कोई आपसे नहीं पूछेगा, कि आपको क्या लगता है कोरोना के बाद की दुनिया कैसी होगी? क्या वैल्यूज बदल जाएंगी, समाज बदल जाएगा, सोच बदल जाएगी, व्यवहार बदल जाएगा?
अनिल जी, सबसे पहले तो ये मेरा सौभाग्य रहा कि आप जैसे बुद्धिजीवियों और अच्छे इंसानों के साथ मिलने का ये मुझे अवसर मिला है। और जैसा कि आपने उल्लेख किया कि माननीय राष्ट्रकवि प्रदीप जी का, तो ये तो मैं अपने इस जीवन काल का अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस करता हूं कि मुझे राष्ट्रकवि प्रदीप जी, सम्माननीय इंदिरा जी, राजीव जी, आदरणीय सोनिया जी, उन सब का बहुत स्नेह और प्यार मिला और ये, ये मेरा सौभाग्य है। जहां तक कि आपने बात की कि इस कोरोना की मार के बाद में निश्चित रूप से आप खुद समझ सकते हैं कि ये और जो भी व्यक्ति देख सकता है कि आने वाले समय में इसका प्रभाव, इसका दुष्प्रभाव किस प्रकार से समाज में और देश में पड़ने वाला है, उसके चलते हुए बहुत स्वाभाविक है कि अपनी स्वयं सुरक्षा और लोगों के बीच में सादगी, ये सबसे बड़ा इसका प्रामाणिक
जी।
नतीजा होगा कि जहाँ पर लोग इस चीज को समझते हुए अपने साथ किस प्रकार से अपनी सुरक्षा कर सकते हैं।
जी।
और जो क्योंकि इस महामारी के बारे में अभी तक के निश्चित रूप से कोई भी वैज्ञानिक या कोई भी साइंटिस्ट स्पष्ट रूप से नहीं कह पाया कि इस वायरस के बिहेवियरल क्या है या इसके एंटीडोट क्या है।
जी।
उसके ऊपर निश्चित रूप से रात दिन कोशिश चल रही है कि उसके ऊपर खोज कर कर इसका इससे निराकरण कर सकें, निराकरण करवा सकें। लेकिन जैसा आपने कहा कि लोगों का व्यवहार, लोगों की सोच और, और पूरे राष्ट्र की सोच निश्चित रूप से नहीं होगी, क्योंकि एक चीज का वो जहां पर हमने इसके कारण जितनी त्रासदी हुई है वो तो सही है, लेकिन इस लॉकडाउन के दौरान ऐसी कई चीजें भी उभर के आई हैं जहां पर इंसान अपने आप को, अपने आप से बात करना सीखा है, अपने आप को पहचानना सीखा है, अपने दोस्तों को समझ सका है, अपने परायों को समझ सका है।
जी।
और इसके चलते हुए हमारे जीवन में सिर्फ पैसा या सिर्फ अर्थ और सिर्फ नाम और शोहरत सिर्फ वो का, काफी नहीं है, बल्कि आत्मीयता, इंसानियत, व्यवहार, इस चीज को निश्चित रूप से प्राधान्यता मिलेगी। और हमारी सोच में जो कुछ भी, हमारी जो हिंदुस्तानी सोच है, हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो हमारी जो विचार करने की शैली है, हमारे शास्त्रों में किया हुआ उसका उल्लेख है और मानवता का, उसका फिर से एक बार मैं समझता हूँ कि लोगों के दिमाग में ये चीज फिर से ताजा होगी और उन मूल्यों को जीने के लिए हम फिर से एक बार तैयार होंगे। ये एक सबसे बड़ा सबक इस कोरोना में हमको मिलेगा।
जी, चूंकि बात आपसे हो रही है इसलिए एक बशीर बद्र साहब का शेर मैं इस वक्त जनता के सामने रखना चाहता हूं, दर्शकों के सामने और आपके सामने भी। कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से, ये नए मिजाज का शहर है, जरा फासले से मिला करो। तो ये नए मिजाज की दुनिया हो गई है, अब लोग फासले से मिला करेंगे, ऐसा मुझे लगता है। जी।
बहुत सही, बहुत सही, बिल्कुल सही कहा अनिल जी आपने कि ईश्वर से यही प्रार्थना है कि हम सबको, हमारे उन गरीब भाइयों को, उन किसान भाइयों को, मजदूरों को, हम सबको उतना आत्मबल दे, आत्मशक्ति दे और इस मुसीबत से निकलने के लिए जो प्रयत्न, जो कोशिश हमारे सुरक्षाकर्मी और हर वो इंसान जो एक दूसरे की मदद कर रहा है, उसका ईश्वर मदद करे, यही प्रार्थना हम कर सकते हैं और जल्दी से इससे निजात पाएं, यही एक ईश्वर से हम प्रार्थना कर सकते
जी, जी अविनाश जी, जी अविनाश जी, सन सैंतालीस आपने भी नहीं देखा होगा, मैंने भी नहीं देखा, लेकिन ये जो नज़ारा आ रहा है सड़क पर, लोग बच्चों को लाद के सामान लेके जा रहे हैं, ऐसा लगता है जैसे भारत में पाकिस्तान जा रहे हैं, पाकिस्तान से भारत आ रहे हैं। वो नज़ारा बहुत सारे बुजुर्ग बताते हैं मुझे कि उस वक्त भी ऐसा ही नज़ारा देखने को आता था जब लोग इस पार से उस पार, उस पार से इस पार जाते थे। तो कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि देश में आज ये हालात हो गए।
मैं दुर्भाग्य इस चीज़ का है कि इन सभी चीज़ों को लेकर अगर आप जिस प्रकार से देख रहे हैं कि कई जिम्मेदार मीडिया, कई जिम्मेदार हमारे पत्रकार, कई हमारे चैनल्स, आपका चैनल इस चीज़ को उजागर तो कर रहा है, उद्देश्य मात्र ये है कि देश के शासनकर्ता जागृत हों। लेकिन निराशा के साथ मैं कह सकता हूँ कि इन सभी चीज़ों को आँखों से देखते हुए भी अगर हम आँख, हमारी केंद्र सरकार अगर आँख बंद कर लेती है और इसी प्रकार की सिर्फ घोषणाएँ जो कि सिर्फ एक मात्र Jhunjhunu और जुमले ना होकर जो हम ये कह सकते हैं कि अगर इस प्रकार से करेंगे तो निश्चित रूप से ये एक बहुत गंभीर विषय है।
जी। जी।
और इसलिए विनम्र निवेदन आपके माध्यम से, आपके इस चैनल के माध्यम से और हमारे उन लाखों करोड़ों मजदूरों के, किसानों के माध्यम से, जो बेरोजगारों के माध्यम से मैं करना चाहूंगा कि केंद्र सरकार गंभीरता से इन विषयों का संज्ञान ले और इसके लिए जो उचित कदम हो सकते हैं, क्योंकि राजकोष जब आपत्ति आती है, जब इस प्रकार का
जी हाँ जी।
बड़ा समय आता है, तो देश की जनता के लिए ये कोष खोल देना चाहिए। कोशिश करें कि हम उनके दुख को कितना कम कर सकते हैं। जब ये सुखी होंगे, जब ये मजबूत होंगे, तो ही हमारा देश मजबूत हो पाएगा। और नवनिर्माण के लिए इन्हीं ताकतों की, इन्हीं हाथों की और इन्हीं नौजवानों की हमको आवश्यकता है। ये विचार जरूर मन में रखना चाहिए।
रेल मंत्री जी कहते हैं कि हम तो रेल चलाने तैयार थे, राज्य रेल मांगते ही नहीं है मजदूरों के लिए, उनका ये आरोप है।
अनिल जी, ऐसे उनके आरोपों का अगर हम निराकरण और उनके आरोपों का अगर जवाब देते रहें तो ये इस समय में आ, मैं नहीं समझता और ना ही congress पार्टी समझती है कि हम किस पर, किसी पर आरोप या प्रत्यारोप करें। अगर आपने देखा होगा कि congress के नेता आदरणीय सोनिया जी या माननीय राहुल जी बार-बार इस चीज को दोहराते हैं कि उनके विचारों को या उनके सुझावों को कृपा करके कोई क्रिटिसिज्म बोल के ना लें, ना ही कोई कटाक्ष बोल कर लें।
जी। जी।
मैंने भी जो उल्लेख आपसे किया इसमें किसी प्रकार का राजनीति, राजकारण नहीं है, क्योंकि आज आवश्यकता है कि चाहे वो रेल हो, चाहे वित्त मंत्री हो, चाहे हमारे स्वास्थ्य मंत्री हो, चाहे हमारे अलग-अलग वैज्ञानिक संस्थाओं से जुड़े हुए हमारे आदरणीय मंत्री महोदय हों, चाहे हमारे मुख्यमंत्री भी कई राज्यों के हों कि जो सकारात्मक और लोक सेवा से संबंधित कार्यों का भी राजनीतिकरण खुलेआम और बिना किसी शर्म के कर रहे हैं।
जी।
ये सब चीजों का मैं समझता हूं कि ये वक्त नहीं है। वक्त है हाथ से हाथ मिलाकर और जो थोड़ा भी लायक है इस, इस, इस संक्रमण में, संक्रमण से निपटने के लिए और इस महामारी से निपटने के लिए, लोगों के दुख दर्द बांटने के लिए, उसका हमें साथ लेना चाहिए और उसका हमें आभार मानना चाहिए। यही आज समय की पुकार है और यही, यही वक्त कहता है कि हम अपने आप को उतना ईमानदार रखें, क्योंकि राजनीति आज ना कोई चुनाव है, ना कोई आने वाला चुनाव है कि जिसके चलते हुए, लेकिन उसके बावजूद भी जो एक संकीर्ण विचारधारा लेकर माननीय उत्तर प्रदेश के प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी और हमारे कुछ राजनीतिक जो जिस प्रकार से व्यवहार कर रहे हैं, मैं समझ रहा हूं कि आपका इशारा इस प्रकार के कारण मीमांसा करने के पीछे मेरा कोई उद्देश्य नहीं है।
जी। जी।
उद्देश्य मात्र इतना है कि हम सब मिलकर इस मुसीबत का सामना करें ताकि लोगों को उससे राहत मिले, और आने वाला समय है तब फिर देख लेंगे, जब चुनाव आएगा तब उसमें फिर राजनीति कर लेंगे हम लोग।
जी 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 जी। हालांकि ये आपने कहा ये वक्त नहीं है, मैं भी दो ऐसे सवाल पूछता हूं जिनका ये वक्त तो नहीं है, पर जब मैं कोई सवाल करता हूं, बहस करता हूं, इंटरव्यू करता हूं, तो राज्य के पूरे राजनीतिक कार्यकर्ता ये अपेक्षा करते हैं कि उनके जहन में जो सवाल है मेरे मुंह से जरूर निकलेगा। इसलिए कोरोना का कोहराम होते हुए भी दो सवाल मैं राजनीतिक करना चाहता हूं। एक तो ये कि क्या हम राजनीतिक नियुक्तियां करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एक साल निकल गया, अक्सर हर साल सरकार जब आती है तो दो साल ऐसे निकल जाते हैं, फिर जो पाँच साल के लिए नियुक्तियां होती है उसका कोई मायने नहीं रहता। तो अब जो इस कोरोना काल में संक्रमण है, बहुत सारे कार्यकर्ताओं ने काम किया, कोई भूखा नहीं सोए, जगह जगह काम किया, तो कुछ छटके निकल के आए कुछ कार्यकर्ता जिनको ताकतवर बनाने के लिए आप नियुक्तियां देंगे किन्हीं पदों पर?
मैं ये राजनीतिक नियुक्ति के बारे में बहुत स्पष्ट कर चुका हूं और इस बारे में मैं बहुत स्पष्ट रूप से आपको बताना चाहूंगा कि राजनीतिक नियुक्ति के बारे में माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय प्रदेश अध्यक्ष दोनों इस विषय को लेकर बहुत गंभीर हैं और पिछले दिनों जो प्र-, प्रक्रिया शुरू की गई उसको काफी गति भी दी गई और हमारे दोनों गणमान्य नेतागण ये उन्होंने जिम्मेदारी ली है कि इन नियुक्तियों को समय सीमा के अंदर वे पूर्ण करेंगे और इसके लिए जुम्मे, बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारे सम्माननीय जो हमारे प्रभारी मंत्रीगण हैं उनको ये जिम्मेदारी दी गई है कि वे माननीय जिला अध्यक्षों के साथ में वहाँ के हमारे नियुक्त जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे चर्चा कर कर और हमारे जो वरिष्ठ नेतागण हैं इनके संबंध में ये प्रक्रिया को पूरा करें।
जी।
वह उसके ऊपर में काम चल रहा है और मुझे विश्वास है कि माननीय प्रदेश अध्यक्ष और माननीय मुख्यमंत्री जी अपनी जिम्मेदारी और कार्यकर्ताओं के प्रति अपनी नैतिक जिम्मेदारी को समझते हुए इस कार्य को जल्द से जल्द पूरा करेंगे।
जी।
और विशेष रूप से मैं कहना चाहूं कि माननीय congress अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी और माननीय राहुल गांधी जी, जिनके नेतृत्व में हमने ये चुनाव लड़ा था, उनकी बहुत बड़ी अपेक्षा आज राज्य के नेतृत्व से है, जिसमें ना ही सिर्फ एक मुख्यमंत्री जी या हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी हैं, लेकिन वो सम्माननीय मंत्री महोदय और हमारे सम्माननीय संगठन के सभी पदाधिकारी भी हैं, जिनको अपनी अपनी जिम्मेदारी को समझ के और कार्यकर्ताओं के प्रति उनकी नैतिक जिम्मेदारी जो है उसके चलते हुए इस कार्य को पूरा करना है।
जी। जी। जी।
और मुझे खुशी और विश्वास है कि हमारे इन सभी जिम्मेदारी ने, जिम्मेदार नेतागण अपने इस जिम्मेदारी का वहन बखूबी करेंगे और बहुत जल्द ही इस संबंध में क्यों ये ये कोरोना का जो अचानक जो संक्रमण और जो मुसीबत आई है, निश्चित रूप से आज जानों को बचाना आवश्यक है, हमारे लोगों की रक्षा आवश्यक है, लेकिन इसमें भी काम नहीं रुका हुआ है और तिथियां बहुत जल्द ही इस विषय में मैं समझता हूं कि राज्य सरकार और हमारा संगठन कदम उठाकर और मेरे पास में इस संबंध में सुझाव जल्द से जल्द भेजेगा और जितना जल्दी ये सुझाव मेरे पास में आता है, माननीय congress अध्यक्षा का की सहमति से हम उसकी घोषणा जल्द से जल्द कर देंगे।
जी। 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 मंत्रिपरिषद में कुछ पद तो खाली पड़े हैं और बसपा से आए हुए छह विधायक भी उम्मीद से हैं कि हमें भी शायद कोई जिम्मेदारी मिलेगी, तो कोई फेरबदल या एडिशन मंत्रिमंडल में, मंत्रिपरिषद में कोई संभावित है अगले महीने में?
अनिल जी, इन डेढ़ वर्षों के कार्यकाल में अनेक ऐसी चुनौतियां आई, अनेक ऐसे विषय आए जिस पर कि कई लोगों की परीक्षाएं भी हुई हैं और कई लोगों ने बहुत उसमें अच्छा परफॉर्मेंस भी किया है, चाहे वो मंत्रिमंडल में हो, चाहे मंत्रिमंडल के बाहर हों, चाहे हमारे संगठन में हो।
जी। जी।
तो ना ही सिर्फ मंत्रिमंडल में, लेकिन वो सभी अच्छे लोग, संगठन की कोशिश ये होती है, जैसा आपने कहा कि मेरे मेरी कोशिश तो सिर्फ वहां पर आप हमारे साथियों के बीच में उनके साथ खड़े होकर और उनके कार्यों को, उस कार्यों को सफल बनाना है।
जी।
और मंत्रिमंडल में पांच स्थान रिक्त हैं, वास्तविकता है और उस सोच विचार चालू है। उचित समय आने पर माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय प्रदेश अध्यक्ष और आदरणीय congress अध्यक्ष इस पर निर्णय लेंगे। और बस इंतजार की बात है, समय जैसी जो उचित समय होगा उस समय में निर्णय लिया जाएगा।
जी अविनाश पांडे जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इतनी दूर बैठकर टेक्नोलॉजी के माध्यम से हमारे दर्शकों को अपने मन की बात कही, हमारे सवालों के जवाब दिए। A1TV के दर्शकों की ओर से भी, A1TV की ओर से भी मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आई होप कि जल्दी ही कोरोना का ये संकट निपटे और किसी दिन स्टूडियो में फिर आपसे मिले एक बार फिर।
और उसकी सफलता और लोगों के लिए की आवाज इस प्रकार से ही वो उठाते रहे, ऐसी मैं अपने आप से शुभकामनाएं।
बहुत धन्यवाद।